जय श्री राम भक्तजनों, प्यारे भक्तों, नाम जप इस तरह से बैठ कर के करेंगे तो आपको अवश्य ही भूत काल वर्तमान भविष्य का ज्ञान अवश्य हो जाएगा। भक्तों बड़े ध्यान से सुनिएगा और सुन कर के करना ज़रूर। और अगर आप निरंतरता और विश्वास के साथ, एकाग्रता के साथ, हम हर वीडियो में बताते हैं, भक्ति में अगर आपको आगे बढ़ना है और आपने अपनी हर तरह की कोई मनोकामना पूरी करनी है, किसी भी तरह की, यहाँ तक कि भगवान का दर्शन करना है, भूतकाल वर्तमान भविष्य का ज्ञान प्राप्त करना है, अनंत कोट ब्रह्मांडों का ज्ञान प्राप्त करना है, तो आप अपनी भक्ति के साथ एकाग्रता, निरंतरता और विश्वास को, इन तीनों चीज़ों को अवश्य जोड़ें। तो हम इतना आपको विश्वास दिला सकते हैं कि एक न एक दिन आपको सफलता अवश्य मिलेगी। भक्तों, अब टॉपिक पे आते हैं कि नाम जप इस तरह बैठकर अगर आप करेंगे आप तो भूतकाल वर्तमान भविष्य का ज्ञान अवश्य हो जाएगा। भक्तों, जो हम नाम जप करते हैं कितने प्रकार से करते हैं, चलते फिरते भी करते हैं, उठते बैठते सोते जागते भी करते हैं, बैठ कर के भी करते हैं। लेकिन अगर आप ब्रह्म मुहूर्त में करें, वैसे तो आप किसी भी समय करें, लेकिन ब्रह्म मुहूर्त में करें और आसन लगा करके करें, और दो ही आसन सर्वश्रेष्ठ बताएँ। सबसे जो सर्वश्रेष्ठ है वह पद्मासन है, दूसरा आपका सुखासन है। उसमें बैठ जाए, रीढ़ की हड्डी को बिल्कुल सीधा कर लें और श्वासों को देखते रहें। श्वासों को केवल देखें और कहीं आपका विचार नहीं जाना चाहिए, और आपका जो शरीर है वह बिल्कुल कहीं से भी हिलना नहीं चाहिए, यानी कि शरीर स्थिर हो जाए आपका। अगर आपका शरीर स्थिर हो जाएगा तो मन अपने आप स्थिर होने लगेगा और थोड़े ही समय में, वैसे तो ज़्यादा से ज़्यादा हमारे ऋषियों ने बताया है कि 40 मिनट के अंदर यह शरीर एकाग्र हो जाता है, स्थिर हो जाता है, और स्थिर होते ही तुरंत एक मिनट के अंदर हमारा मन एकाग्र हो जाता है। तो ऐसी अवस्था में जब आपकी ऐसी अवस्था हो जाए, ये होगी धीरे धीरे अभ्यास के द्वारा होगी, तो उसके बाद में आप नाम जप करेंगे, नाम जप करेंगे तो आपके अंदर से अपने आप ही आपका जो मन है, वह आपको भूतकाल, वर्तमान और भविष्य का ज्ञान कराने लग जाएगा। आपको कहने की आवश्यकता नहीं कि मेरा भूतकाल क्या था, मेरा वर्तमान काल क्या है, भविष्य क्या होगा। वह भक्तों आपको अपने आप बताएगा, क्योंकि जो आपकी साधना है, जो आपका एकाग्रचित होना है, आपकी जो नाम जप है उसमें निरंतरता है, आपके साथ विश्वास है, तो इन चीज़ों से आपके अंदर उस ज्ञान की धारा बहने लगेगी जिसकी बुद्धि को आवश्यकता है, इस शरीर को आवश्यकता है, इस मन को आवश्यकता है। जब मन हमारा एकाग्रचित हो जाता है, निरंतरता आ जाती है और विश्वास पैदा हो जाता है, तो यह स्वयं परमात्मा में हो जाता है। और भूतकाल, वर्तमान और भविष्य का ज्ञान तो केवल वह परमपिता परमात्मा ही दे सकता है, बाकी और कोई नहीं दे सकता। तो भक्तों, आप केवल इस तरह से नाम जप करें और अपने भूतकाल, वर्तमान और भविष्य को जानें और जान करके जो आपको उचित लगे वह कार्य करें, क्योंकि आप जान पाएंगे कि आपके लिए उचित क्या है और अनुचित क्या है। तो अनुचित आपसे अपने आप छूट जाएगा, आप उचित कार्य करेंगे और उसके साथ में आपको वह सब कुछ प्राप्त होगा जो आपको चाहिए, बिन मांगे सब कुछ मिलेगा। जब जिसको भूतकाल, वर्तमान, भविष्य का ज्ञान हो जाता है, वह तो वह कार्य करता है जो पाप पुण्य से परे है। वह वो कार्य करता है जो सुख दुख से परे है। वह साधक वह कार्य करता है जो हानि लाभ से परे है। तो भक्तों, आशा करते हैं आप थोड़े कोई ज़्यादा समझ लेंगे तो आपका कल्याण निश्चित है और आपको जो चाहिए वह मिलेगा। अब हम अपनी वाणी को विश्राम देते हैं। जय श्री राम।